साथियों, आपकी फिल्मों और फिल्म के प्रोडक्शन की प्रक्रिया में जिस तरह देश की विविधता का, देश की डाइवर्सिटी का सम्मान होता है, वो एक भारत-श्रेष्ठ भारत की भावना को मजबूत करता है। और मैं मानता हूं फिल्म जगत के लोगों ने इस विषय को कहीं न कहीं रिफ्लेक्ट हो, इस प्रकार से जागरूक प्रयास करना चाहिए। हमारे हिंदी फिल्मों में नेपाली कलाकार और नेपाली भाषा का तो हर किसी ने लाभ लिया है मनोरंजन के लिए, लेकिन भारत के हर राज्य की अपनी विशेषता है। एकाध कलाकार दो चार वाक्य भी फिल्म में किसी और भाषा में बोले, देश की एकता का संदेश लेके जाता है, उसे अपना लगता है कि नागालैंड का व्यक्ति दिखाई दे और नागालैंड नागा भाषा में बोले तो उसको लगता है भाई जिस देश के पास सौ हंड्रेड लैंग्वेजेज हो, सेवनटीन हंड्रेड डायलेक्ट्स हो, कितना रिचनेस है हमारा। हम इसको कैसे समेटे, एकता की ताकत को कैसे प्रकट करें। एक कलाकार अगर एक देश की एक एक राज्य की एक कहावत बोले तो दूसरा तुरंत उसी कहावत को अपनी भाषा में बोले तो देश की एकता का सूत्र अपने आप प्रकट हो जाता है। ये ताकत, ये कम्युनिकेशन की ताकत इसमें है। देश में कितने ही टूरिस्ट स्पॉट, अभी राज्यवर्धन राठौर जी बता रहे थे, फिल्मों की वजह से जाने जाते हैं। और हमारी भी कोशिश रहनी चाहिए। आज भी जैसे हर जगह पे जाएं तो लोग हमें कहेंगे भाई यहाँ ये फिल्म बनी थी, यहाँ वो फिल्म बनी थी। उसने उसको मालूम भी नहीं होगा, उसका जन्म भी नहीं हुआ होगा, लेकिन वो बताएगा कि यहाँ फिल्म हुई थी, दे, देवानंद साहब यहाँ आए थे, टिकना आए थे, वो बताएगा। भारत की अलग अलग तस्वीर को इतने खूबसूरत तरीके से देश के लोगों के सामने रखकर, और मैं मानता हूं कि टूरिज्म को बढ़ाने में बहुत बड़ा रोल हमारी ये इंडस्ट्री कर सकती है, बहुत बड़ा रोल कर सकती है। और इन दिनों हिंदुस्तान का टूरिज्म का ग्रोथ बहुत अच्छा है, लेकिन फिर भी दुनिया को ताजमहल से आगे बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है जी। और ये कुल मिलाकर के हमारा जो स्वभाव है, हमारा देश बेकार है, ये जो हमारा मूड बना हुआ है ना, उसी का रिफ्लेक्शन है ये। हमारे पास भी दुनिया को दिखाने के लिए बहुत कुछ है। ये जो आन बान शान से आंख से आंख मिलाकर के बात करने का जो मिजाज चाहिए, वो लाने में आप बहुत बड़ा रोल कर सकते हैं।